ये हायना अपनी जिन्दगी की सबसे बड़ी गलती कर बैठा ये अचानक इस हिपो को देखकर नदी में कूच जाता है इस हिपो से लड़ने के लिए नहीं बलकि उसके मास्की दावत उड़ाने के लिए क्योंकि उसे लग रहा था कि हिपो मर चुका है और अपनी जबडों से उसका फलूदा बनाने के लिए उसका पीछा करने लगता है लेकिन आज इस हायना की किसमत अच्छी थी तो वह किसी तरह से बच जाता है